दोस्तों, क्या हुआ जब एक पाकिस्तानी यूट्यूबर prank करते हुए कत्ल हो गया और कैसे एक अमेरिकन यूट्यूबर को prank के दौरान एक शख्स ने गोली मार दी थी, प्लस किस तरह व्यूज के लालच में एक यूट्यूबर मौत के घाट उतर गया। वेल, आज के इस वीडियो में मैं आपको प्रैंक्स के दौरान मरने वाले दुनिया के फेमस youtubers के बारे में बताने जा रहा हूं। शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। राना ज़ुहैर। दोस्तों, राना ज़ुहैर एक स्टूडेंट था जिसका ताल्लुक लाहौर से था। इसने कुछ अरसे पहले अपने दो दोस्तों हसनात और सबूर के साथ मिलकर एक यूट्यूब चैनल बनाया जिसका नाम लाहौरी वाइन्स था। इस पर ये तीनों दोस्त मिलकर prank videos अपलोड करते थे। ये राह चलते लोगों के साथ हंसी मजाक करते और इनके रिएक्शन की वीडियोस बनाकर अपलोड करते थे, लेकिन इन्हें अंदाजा नहीं था कि इन्हें ऐसा करना कितना भारी पड़ेगा। एक दिन ज़ुहैर ने अपने दोनों दोस्तों के साथ मिलकर आधी रात के वक्त लोगों को डराकर वीडियो बनाने का प्लान बनाया। ज़ुहैर ने व्हाइट कलर की चादर ओढ़कर खुद को भूत का रूप दे लिया और सड़क के किनारे खड़ा हो गया, जबकि हसनात और सबूर गाड़ी में बैठकर छुप के वीडियो शूट करना स्टार्ट हो गए। जैसे ही वहां से गाड़ी गुजरी, ज़ुहैर ने इसे आगे आकर रोकने की कोशिश की, लेकिन ड्राइवर ने इसे चोर समझकर गाड़ी को रोकने की बजाय स्पीड और ज्यादा तेज कर ली और वहां से भाग गया। खैर, ये लोग दोबारा से अपनी धुन में मगन हो गए और लोगों को बेवकूफ बनाना शुरू कर दिया। लेकिन जब वो कार वाला शख्स घर पर पहुंचा तो इसने अपने भाई को सारी स्टोरी सुनाई और इसे जाकर चेक करने के लिए कहा। इसके भाई ने पिस्टल उठा ली और गाड़ी लेकर निकल पड़ा। जब वो अपने भाई की बताई हुई जगह पर पहुंचा तो ज़ुहैर अभी तक वहीं पर मौजूद था और लोगों को prank कर रहा था। इस शख्स ने पिस्टल निकाली और ज़ुहैर को शूट कर दिया। पहली बार जब इसने गोली चलाई तो इसका निशाना चूक गया और ज़ुहैर बच गया, लेकिन अगले ही लम्हे इसने दूसरा फायर किया और ज़ुहैर को गोली मार दी। जैसे ही ज़ुहैर को गोली लगी इसकी मौके पर ही डेथ हो गई। बाद में पता चला कि ये कोई चोर नहीं था बल्कि प्रैंकस्टर था, लेकिन अब इसका कोई फायदा नहीं था। लाहौरी वाइन्स का चैनल आज भी यूट्यूब पर मौजूद है, लेकिन इस खौफनाक इंसिडेंट के बाद इस पर कोई वीडियो अपलोड नहीं हुई। ये इंसिडेंट रियली टेरिफाइंग था। टैनर कुक। दोस्तों, टैनर कुक वर्जीनिया का एक फेमस यूट्यूबर है। इसकी उम्र 21 साल है और इसका यूट्यूब पर क्लासिफाइड गून्स के नाम पर एक चैनल है। ये अपने चैनल पर डेली लोगों के साथ की गई prank videos अपलोड करता है। लेकिन कुछ महीने पहले इसके साथ एक ऐसा वाकया पेश आया जिसे सुनकर किसी के भी होश उड़ जाएंगे। अप्रैल 2023 में एक दिन टैनर मामूल के मुताबिक prank video बनाने के लिए निकला हुआ था। ये वर्जीनिया मॉल गया और वहां पर एक डिलीवरी बॉय के साथ prank करने का फैसला किया। इसने डिलीवरी बॉय के पास जाकर अचानक अपना मोबाइल निकाला और इसे तंग करना शुरू कर दिया। टैनर का दोस्त इस prank की वीडियो बना रहा था। वेल, पहले तो इस डिलीवरी बॉय ने आराम से टैनर को मना करने की कोशिश की कि वो ऐसा मत करे, लेकिन टैनर ने इसे मजीद चिढ़ाने के लिए बार-बार मोबाइल को इसके मुंह के करीब करना स्टार्ट कर दिया। इसे लग रहा था कि ये बार-बार इसे तंग करेगा और डिलीवरी वाला गुस्से में आ जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जब डिलीवरी बॉय के 3 दफा मुसलसल मना करने के बावजूद भी टैनर अपनी हरकतों से बाज नहीं आया तो इसने जेब से अपना पिस्तौल निकाला और सीधा टैनर के पेट में गोली मार दी। टैनर जो कि अपनी तरफ से prank कर रहा था, गोली खाने के बाद सीधा जमीन पर गिरकर बेहोश हो गया। इसने कभी सोचा भी नहीं था कि इसे prank करना इतना भारी पड़ जाएगा।
खैर, इसे फौरन हॉस्पिटल लेकर जाया गया और इस डिलीवरी वाले शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया। डॉक्टर ने फौरी ऑपरेशन करके इसे मरने से तो बचा लिया, लेकिन इसकी हालत इतनी खराब हो गई थी कि ये कई दिन तक हॉस्पिटल में एडमिट रहा और फिर जाकर इसकी तबीयत संभली। टैनर के दोस्तों का कहना था कि टैनर अक्सर लोगों के साथ इतने रियलिस्टिक किस्म की prank करता कि लोग पुलिस और सिक्योरिटी तक को बुलवा लेते थे, लेकिन किसी ने वहम भी नहीं किया था कि इसके साथ ऐसा होगा। एनीवे, उस डिलीवरी मैन पर कोई चार्जेस नहीं लगाए गए क्योंकि गलती टैनर की थी। अब बंदा उल्टे काम करेगा तो रिजल्ट तो भयानक ही होगा। टिमोथी विल्क। दोस्तों, आप सबने अक्सर यूट्यूब पर ऐसी वीडियोस देखी होंगी जिनमें यूट्यूबर्स राह चलते लोगों के साथ अजीबोगरीब किस्म के मजाक करते हैं और फिर इनके रिएक्शन की वीडियोस बनाते हैं। कुछ लोग तो इस फन को एज ए फन ही लेते हैं, लेकिन कुछ इतने पैनिक हो जाते हैं कि इसे सच समझकर उस बंदे पर ही अटैक कर देते हैं। टिमोथी के साथ भी कुछ ऐसा ही मामला पेश आया था। ये एक अमेरिकन यूट्यूबर था जिसकी उम्र 20 साल थी। ये चोर बनकर लोगों के साथ prank करता और इन्हें लूटने की कोशिश करता था। एक दिन ये अपने एक दोस्त के साथ prank video बनाने के लिए गया हुआ था। इसने मास्क पहनकर लड़कों के ग्रुप को रोक लिया और इन्हें लूटने का नाटक करने लगा। इसका दोस्त छुपकर इसकी वीडियो बना रहा था। वेल, अपनी तरफ से तो ये लोग मजाक कर रहे थे, लेकिन जिनके साथ ये मजाक हो रहा था इन्हें इस बात का बिल्कुल पता नहीं था। जैसे ही टिमोथी ने इन्हें डराकर पैसे वगैरह निकालने के लिए कहा, ग्रुप के एक लड़के जिसका नाम डेविड स्टेनर था, इसने अपनी पॉकेट से रियल पिस्टल निकाल लिया और सीधा टिमोथी को गोली मार दी। ये बेचारा जो prank video बनाने के लिए निकला हुआ था, prank के चक्कर में इसने अपने आप को गोली मरवा ली। खैर, इसके दोस्त ने पुलिस को कॉल की और पुलिस फौरन वहां पर पहुंच गई। इन्होंने डेविड को गिरफ्तार कर लिया और टिमोथी को फौरन हॉस्पिटल लेकर जाया गया, लेकिन जब तक ये हॉस्पिटल पहुंचा इस बेचारे की डेथ हो चुकी थी। डेविड का कहना था कि वो नहीं जानता था कि इन लोगों के साथ prank हो रहा है और इसने ये गोली सेल्फ डिफेंस में आकर मारी है। एनीवे, जो भी हो, टिमोथी को तो ये prank बहुत ही महंगा पड़ा। डैनियल, ड्रेक एंड जेकब। दोस्तों, आप सबने अक्सर मोहल्ले के शरारती लड़कों को लोगों के घरों की बेल बजाकर भागते हुए देखा होगा। कई दफा लोग इनके पेरेंट्स को शिकायत लगाने के लिए भी इनके घर पहुंच जाते हैं क्योंकि इन्हें बुरा लगता है। वैसे अगर देखा जाए तो ये एक छोटी सी शरारत है, लेकिन कुछ लोग इस शरारत को भी क्राइम की नजर से देखते हैं और इसे नेक्स्ट लेवल पर ले जाते हैं। ये जो तीन लड़के आप देख रहे हैं, इनका ताल्लुक कैलिफोर्निया से था। ये तीनों दोस्त थे और अक्सर मिलकर लोगों को prank करने के लिए इनके घर की बेल बजाकर भाग जाते थे। इनके मोहल्ले में अनुराग चंद्रा नाम का एक आदमी रहता था। एक दिन इन्होंने अनुराग के साथ डोर बेल prank करने का प्लान बनाया। ये तीनों इसके दरवाजे के पास गए और बेल बजाकर फौरन वहां से भाग गए, लेकिन अनुराग के डोर पर लगे सीसीटीवी कैमरे में ये सब कुछ रिकॉर्ड हो रहा था। अनुराग जब घर से बाहर आया तो इसने देखा कि सामने कोई नहीं था, लेकिन जब इसने घर जाकर फुटेज चेक की तो पता चला कि मोहल्ले के तीन लड़के इसकी बेल बजाकर भाग गए हैं। अनुराग को इतना गुस्सा आया कि इसने इन तीनों लड़कों से बदला लेने का प्लान बना लिया। एक दिन अनुराग किसी काम से घर से निकला हुआ था। इसने देखा कि वो तीनों लड़के जिन्होंने इसकी घर की बेल बजाई थी वो गाड़ी में कहीं जा रहे थे। जैसे ही अनुराग ने इन तीनों लड़कों को देखा तो इनकी गाड़ी को चेज करना शुरू कर दिया।
जब ये इनकी गाड़ी के करीब पहुंचा तो एकदम से अपनी गाड़ी की स्पीड तेज कर ली और अपनी गाड़ी ले जाकर सीधा इनकी कार में मार दी। एक लड़का जो कि ड्राइव कर रहा था, इसने गाड़ी को संभालने की बहुत कोशिश की, लेकिन इससे कार आउट ऑफ कंट्रोल हो गई और इनकी गाड़ी का बुरी तरह एक्सीडेंट हो गया। अनफॉर्चुनेटली इस एक्सीडेंट में इन तीनों लड़कों की डेथ हो गई थी। जब पुलिस ने अनुराग को अरेस्ट किया तो इसने साफ साफ बता दिया कि इसने ये सब जानबूझकर किया है, क्योंकि इन लड़कों ने इसे तंग करने की कोशिश की थी और इसकी बेल बजाकर भाग गए थे। इस छोटे से prank के बारे में सुनकर तो पुलिस वाले भी शॉक हो गए, क्योंकि अनुराग ने इन तीनों को सिर्फ इसलिए मार दिया क्योंकि वो इसके घर की बेल बजाकर भाग गए थे। इन लोगों ने कभी सोचा भी नहीं था कि एक छोटा सा मजाक इनकी जान ले लेगा। खैर, जब अनुराग को कोर्ट में पेश किया गया तो इस पर फर्स्ट डिग्री मर्डर चार्जेस लगाए गए और जज ने इसे उम्र कैद की सजा सुना दी। एनीवे, जो भी हो, ये हॉरिफाइंग स्टोरी सुनने के बाद तो कोई भी यूट्यूबर prank करने से पहले दस बार जरूर सोचेगा।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो दी haidertv पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।